Chapter three exercise three point two matrices की एक्सरसाइज है ये। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है हमारे पास। If f of x equal to cos x minus sine x zero sine x cos x zero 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 one, show that f of x into f of y equal to f of x plus y. हमारे पास ये मैट्रिसेस दिया हुआ है और हमें प्रूफ करना है कि f of x into f of y equal to f of x plus y होना चाहिए। तो देखो कैसे करेंगे। सबसे पहले एफ ऑफ एक्स की वैल्यू लिख रहा हूँ मैं, ये जो दी हुई है cos x minus sine x zero sine x cos x zero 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 one, ठीक है। अब नेक्स्ट मैं f of, f of y की वैल्यू लिख रहा हूँ। आपने क्या करना है, यही सेम लिखना है, बस x की जगह y रिप्लेस कर देना है। तो क्या बनेगा, cos y minus sine y zero sine y cos y zero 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 one, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है और फिर इसके इक्वल प्रूफ करना है। तो मैं यहाँ से एल एच एस ले रहा हूँ, वो है f of x into f of y. अब यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू डालो। एफ ऑफ एक्स की वैल्यू देखो क्या दी है हमारे पास। अब हम यहाँ पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू डाल रहे हैं, ये दी है हमारे पास cos x minus sine x zero sine x cos x zero zero one, ठीक है। अब यहाँ पे एफ ऑफ वाई की value cos y minus sine y zero sine y cos y zero zero one. अब हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। देखो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, तो ये बनेगा cos x into cos y minus sine x sine y और zero into zero plus zero, ठीक है। फिर ऐसे ही फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से, तो ये बनेगा minus cos x sine y, फिर इसको इससे, तो ये बनेगा minus sine x cos y और फिर इसको इससे, ये ज़ीरो हो जाएगा। अब ऐसे ही यहाँ पे <clears throat> इसको इससे, देखो पहले मैंने फ़र्स्ट रो को फ़र्स्ट कॉलम से किया, फिर सेकंड से किया, अब करेंगे थर्ड से। तो बनेगा cos x into zero zero minus sine x into zero zero और ज़ीरो इंटू वन ज़ीरो ठीक है? अब हमने आगे क्या करना है? सेकंड रो को फ़र्स्ट कॉलम से, फिर सेकंड से, फिर थर्ड से। अब इसको इससे, ये बनेगा साइन एक्स कॉस वाई फिर इसको इससे plus cos x sine y और ज़ीरो को ज़ीरो से, ठीक है? अब ऐसे ही सेकंड रो को सेकंड कॉलम से तो ये बनेगा minus sine x sine y इसको इससे plus cos x cos y ये मैंने एक्स लिखा है, ठीक है? और ज़ीरो को ज़ीरो से। अब ऐसे ही यहाँ पे ये बनेगा ज़ीरो, ये भी ज़ीरो और ये भी ज़ीरो। अब हम क्या करेंगे, इस वाली रो को इन तीनों कॉलम से करेंगे। पहले इसको फ़र्स्ट कॉलम से, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ये तीनों ज़ीरो हो गए। फिर यहाँ पे इसको इससे, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब इसको इससे, ये बनेगा ज़ीरो ज़ीरो, वन, ये भी हो गया ज़ीरो प्लस ज़ीरो प्लस ज़ीरो, ठीक है। अब देखो इसके बाद हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला होता है cos A cos B minus sine A sine B, ये होता है कॉस ए प्लस बी के इक्वल, ठीक है। तो देखो ये बन रहा है ना cos A cos B minus sine A sine B, किसकी इक्वल है कॉस ए प्लस बी, तो ये हो जाएगा कॉस एक्स प्लस वाई, ठीक है। अब इन दोनों में माइनस कॉमन निकालते हैं, यहाँ क्या बचेगा, पहले ये वाला लिखूंगा साइन एक्स कॉस वाई, पहले मैंने ये वाला लिख रहा हूँ बाद में ये प्लस कॉस एक्स, ये मैं रफ में लिख रहा हूँ साइन वाई, ये बन गया ना। अब देखो हमारे पास फॉर्मूला होता है sine A cos B plus sine B cos A, ये हो जाएगा साइन ए प्लस बी। देखो मैंने इन दोनों में से माइनस कॉमन निकाला और मैंने पहले लिखा ये वाला प्लस का ये और ये वाला, तो देखो ये फॉर्मूला बन गया sine A cos B plus cos B A sine B, तो ये किसके इक्वल होता है साइन ए प्लस बी के, तो ये हो जाएगा साइन एक्स प्लस वाई, ठीक है, ये ज़ीरो हो जाएगा। फिर ये देखो ये भी same sine A cos B plus cos A sine B किसके इक्वल है साइन ए प्लस बी के।
अच्छा अगर आप इसको और इसको देखो, इसमें बस ये है कि ये माइनस वाला पहले लिखा है और प्लस वाला बाद में लिखा है। अगर मैं इसको पहले लिख दूँ प्लस वाले को और माइनस वाला बाद में लिख दूँ तो ये सेम बन गया ना इसकी तरह। तो ये हो जाएगा किस, क्या फॉर्मूला है इसका? कॉस ए प्लस बी तो ये होगा कॉस एक्स प्लस वाई ज़ीरो ये ज़ीरो हो गया, ये भी ज़ीरो ये भी ज़ीरो और यहाँ पे ना मैंने गल, गलत लिखा है, देखो इसको मैंने इससे मल्टीप्लाई किया था ना, ये बना था ज़ीरो ज़ीरो और वन इंटू वन वन ठीक है। अब आप क्या करो, अपनी ना एफ ऑफ एक्स को देखो, एफ ऑफ एक्स क्या था, मैं यहाँ पे ना साइड पे एफ ऑफ एक्स की वैल्यू लिख रहा हूँ, यहाँ लिख रहा हूँ जो हमारे पास गिवन दिया हुआ था, cos x minus sine x zero sine x cos x zero zero one, ये हमारे पास एफ ऑफ एक्स दिया हुआ था, ठीक है। अब आप इसको और इसको कंपेयर करो, cos x plus y minus sine x plus y zero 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 one zero zero one sine x plus y. आप देख रहे हो बिल्कुल सेम है, है ना, सेम इसकी तरह, फ़र्क क्या है बस एक्स की जगह यहाँ पे एक्स प्लस वाई है। तो देखो जब यहाँ पे एक्स है सब में तो यहाँ क्या आया एफ ऑफ एक्स, अगर यहाँ में सब में एक्स प्लस वाई है तो यहाँ क्या आ जाएगा f of x plus y, और यही हमारी आर एच एस है। आप चेक कर लो, मैंने एल एच एस ली थी और आर एच एस प्रूफ कर दी है। देखो मैंने एल एच एस ली थी ना और इसको प्रूफ किया आर एच एस के इक्वल, ये ली थी ना एल एच एस। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन का प्रूफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है हमारे पास, शो that first part है five six minus one seven, ऐसे ये मैट्रिसेस दिया हुआ है टू वन थ्री, फिर ये सेम टू वन थ्री और फाइव वन ये दिया हुआ है, ठीक है। हमें बताना है अगर हम इन दोनों का प्रोडक्ट करें और इन दोनों का प्रोडक्ट करें ये बराबर नहीं होना चाहिए। अगर आप इसको ए पढ़ो और इसको बी और इसको बी और ए, तो ये तो मैंने आपको बताया हुआ है ना कि मैट्रिक्स जो है मल्टीप्लिकेशन में कॉम्यूटेटिव नहीं होता, A B is not equal to B A. तो देखो हम इसकी एल एच एस लेते हैं, एल एच एस है हमारे पास five six minus one seven two one three four. अब आप इसको मल्टीप्लाई करो इसको इसके साथ, तो ये क्या बनेगा फाइव टू ज़ा टेन माइनस थ्री, ठीक है। अब इसी तरह इस रो को इससे, तो ये बनेगा फाइव वन ज़ा फाइव माइनस फोर। अब सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से, तो ये बनेगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व प्लस सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। अब इसको इससे सिक्स वन ज़ा सिक्स, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट।
तो ये कितना हो गया? सेवन, ये हो जाएगा वन, ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, थर्टी थ्री और ये थर्टी फोर, ठीक है। अब ऐसे ही आर एच एस निकालो। आर एच एस ये दिया two one three four five minus one six seven. अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इसको इससे, तो ये बनेगा टू टू फाइव ज़ा टेन प्लस सिक्स। अब फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से, पहले ऐसे करना है फिर ऐसे, माइनस टू प्लस सेवन। अब इसी तरह इसको इससे फिर इससे, ये बनेगा फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर। अब इसको इससे, ये बनेगा माइनस थ्री, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट। तो आप इसको ना ए बी लिख लेना और इसको बी ए, तो ये हो जाएगा four sixteen, five, thirty nine और ट्वेंटी फाइव। अगर आप चेक करो ये और ये दोनों अलग अलग आ रहे हैं, तो हम कह सकते हैं A B is not equal to B A, ठीक है। ये हो गया हमारा फर्स्ट पार्ट कंप्लीट। अब आ जाओ सेकंड पार्ट पे। सेकंड पार्ट में भी सेम यही, ये ए, ये बी, ये बी, ये ए, तो हमें बताना है ये बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो आप इसकी एल एच एस ले लो, वो है ए बी, तो इसकी वैल्यू यहाँ लिखते हैं one two three zero one zero one one zero, ये मैंने ए लिखा। अब इसी तरह बी, ये B minus one one zero zero minus one one two three four. अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो देखो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से, फिर सेकंड से, फिर थर्ड से। अब पहले सबसे पहले इसको इससे, ये बनेगा minus one, two into zero zero, three into two six. अब इसको इससे, ये बनेगा one minus two, three three ज़ा नाइन। अब इसको इससे, ये बनेगा ज़ीरो टू फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। ये फर्स्ट रो को मैंने तीनों से कर दिया। अब आपने आगे क्या करना है, इसको इससे, इससे, फिर इससे। अब सेकंड रो को फर्स्ट कॉलम से, ज़ीरो ज़ीरो प्लस ज़ीरो, ये सारे ज़ीरो हो गए। अब इसको इससे, ये बनेगा ज़ीरो माइनस वन प्लस ज़ीरो। अब इसको इससे, ये बनेगा ज़ीरो वन ज़ीरो।
ठीक है, अब ऐसे ही इसको इससे minus one zero plus zero. अब इसको सेकंड कॉलम से ये बनेगा one minus one zero, one minus one zero. अब इसको इससे ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है, तो ये आ जाएगा सॉल्व करके five nine plus one ten eight fourteen zero minus one one minus one zero one. ठीक है, ये आ गई हमारी एल एच एस। अब हम निकालेंगे R H S. R H S है हमारी बी ए, तो यहाँ पे बी की वैल्यू डालो, ये है हमारी बी की value minus one minus one one zero zero minus one one two three four. फिर यहाँ पे ए की वैल्यू, ये ए की value one two three zero one zero zero one one zero. ठीक है, अब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इसको इससे, ये बनेगा माइ, पहले इसको इससे, फिर इससे, फिर इससे, ये बनेगा माइनस वन ज़ीरो ज़ीरो। अब इसको इससे माइनस टू वन और ज़ीरो, फिर इसको इससे ये बनेगा माइनस थ्री ज़ीरो और ज़ीरो। ठीक है, अब इसको इससे zero zero one zero plus zero plus one. अब इसको इससे, फिर इससे, अब इसको इससे zero minus one one zero minus one one. अब इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, अब इसको इससे, फिर इससे, फिर इससे, ये बनेगा two zero four two zero four. फिर इसको इससे फोर थ्री फोर। अब इसको इससे सिक्स ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, अब आप इनको प्लस कर लो, minus one one minus three one zero zero six eight eleven six. अगर आप देखो एल एच एस और आर एच एस बराबर नहीं है, तो hence A B is not equal to B A. ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कंप्लीट।
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है हमारे पास, find A square minus five A plus six I if A दिया हुआ है हमारे पास ये मैट्रिसेस। तो देखो सबसे पहले हम निकालेंगे ए स्क्वायर, ठीक है। सबसे पहले क्या निकालने जा रहे हैं, ए स्क्वायर। ए स्क्वायर को लिख सकते हैं हम ए इंटू ए लिख सकते हैं ना। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे सबसे पहले ए की वैल्यू डालेंगे। ए है हमारे पास two zero one two one three one minus one zero, ठीक है। फिर यहाँ पे दोबारा ए की वैल्यू, ए इंटू ए है ना, तो दो बार वैल्यू डाल रहे हैं। ये देखो मैंने दोनों बार वैल्यू डाल दी। अब हमने क्या करना है, इनको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। देखो कैसे करेंगे, ये निकलेगा ए स्क्वायर, इस रो को इससे, तो ये क्या बनेगा, देखो पहले इसको इससे करना है, फिर इससे, फिर इससे, ठीक है। तो ये आ जाएगा टू टू ज़ा फोर प्लस ज़ीरो प्लस वन, ठीक है। अब इसको इससे करना है, तो ये बनेगा ज़ीरो ज़ीरो और माइनस वन, ठीक है। अब इसको इससे टू ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब ऐसे ही सेकंड रो को पहले फर्स्ट कॉलम से, फिर सेकंड कॉलम से, फिर थर्ड कॉलम से, तो इसको इससे करेंगे टू टू ज़ा फोर प्लस टू प्लस थ्री, ठीक है। अब इसको इससे, ये बनेगा ज़ीरो वन और माइनस थ्री, ठीक है। अब इसको इससे टू थ्री प्लस ज़ीरो, अब इसको इससे ये बनेगा टू माइनस टू प्लस ज़ीरो। अब इसको इससे फिर इससे, ये बनेगा zero minus one minus one, zero minus one और ये ज़ीरो आएगा, सॉरी देखो कैसे, ज़ीरो माइनस वन और ज़ीरो। अब इसको इससे one minus three plus zero, ठीक है। अब हम इनको प्लस करते हैं, ये आ जाएगा five minus one two four two six, six plus three nine, minus two five zero minus one minus two, ठीक है। ये हमने निकाल दिया। अब इसके बाद देखो हम क्या करेंगे, हम ये पूरी वैल्यू लेंगे और इस A square minus five A plus six I की वैल्यू लेने जा रहा हूँ।
A square minus five A plus six I. यहाँ पे डालो सबसे पहले ए स्क्वायर की वैल्यू। ए स्क्वायर की वैल्यू आपके सामने है five nine zero minus one minus two minus five two five minus two. अब ए की वैल्यू, ए आपको क्वेश्चन में स्टार्टिंग में गिवन है, अगर आपको देखनी है क्वेश्चन से देख लो, two zero one two one three one minus one zero plus six I. I तो आपको पता है ना, आई क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स। आइडेंटिटी मैट्रिक्स मतलब कि डायगोनल में वन, बाकी सारे ज़ीरो। ठीक है, अब क्या करो, five nine zero minus one minus two minus one two five minus two, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करो, फाइव को सबसे करो, फाइव टू ज़ा ten, zero five ten five fifteen five minus five फिर ज़ीरो। अब ऐसी सिक्स से, सिक्स से सबको करो, six zero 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 six zero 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 six. ठीक है, अब इन दोनों को माइनस करो, five minus ten minus five minus one zero minus one two minus five minus three nine minus ten minus one minus two minus five minus seven five minus fifteen minus ten zero minus five minus five minus one plus five four minus two zero. अब इन दोनों को प्लस कर दो, तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो आंसर आ जाएगा minus five plus six one minus one zero minus one plus three minus three minus one minus seven plus six minus one minus ten plus zero minus ten minus five four और minus two plus six four. तो ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का आंसर। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है हमारे पास, ए दिया हुआ है one zero two zero two one two zero three. Prove that a cube minus six A square plus seven A plus two I equal to zero. ये हमें प्रूव करना है। तो सबसे पहले हम निकालेंगे ए स्क्वायर। देखो ए स्क्वायर को लिख सकते हैं ए इंटू ए। अब आप यहाँ पे ए की वैल्यू डालो, आपके सामने दी है ये देखो मैंने ए की वैल्यू डाल दी और यहाँ पे दोबारा ए की वैल्यू डालो। One zero two zero two one two zero three. अब इनको मल्टीप्लाई करो। देखो मैंने कैसे सिखाया, फ़र्स्ट रो को फ़र्स्ट कॉलम से, तो ये बनेगा वन प्लस ज़ीरो टू टू ज़ा फोर। अब ऐसी फ़र्स्ट रो को सेकंड कॉलम से ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब इसको थर्ड कॉलम से टू ज़ीरो टू थ्री ज़ा सिक्स, ठीक है। अब इसको इससे फिर इससे फिर इससे। अब सेकंड रो को फ़र्स्ट कॉलम से ज़ीरो ज़ीरो टू, फिर ऐसे इससे zero four zero zero four zero, फिर इसको इससे ज़ीरो टू थ्री। अब ऐसी थर्ड रो को फ़र्स्ट कॉलम से फिर सेकंड से फिर थर्ड से ज़ीरो ज़ीरो सिक्स टू, नहीं पहला तो टू आएगा, टू ज़ीरो और सिक्स, फिर यहाँ पे भी ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, फिर last four zero nine, four plus zero plus nine. अब इनको प्लस कर लो, पहला आएगा फाइव, नेक्स्ट ज़ीरो, टू और six eight, two four, three plus two five, eight zero और ये थर्टीन, ठीक है। अब हम नेक्स्ट निकालेंगे ए क्यूब। क्या निकालेंगे? ए क्यूब। देखो ए क्यूब को लिखेंगे हम ए स्क्वायर इंटू ए। क्या लिखेंगे? ए स्क्वायर इंटू ए। अब हम यहाँ पे ए स्क्वायर की वैल्यू डालते हैं। ए स्क्वायर हमने निकाला, ये रहा, ये ए स्क्वायर है, five zero eight two four five eight zero thirteen, और फिर ए की वैल्यू, ए की वैल्यू तो है ना आपके पास क्वेश्चन में given one zero two zero two one two zero three, ठीक है, one zero two zero two one two zero three. अब आपने इनको मल्टीप्लाई करना है, तो ये बनेगा पहला, इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बन गया फाइव ज़ीरो, तो देखो इसको इससे करेंगे फाइव वन ज़ा फाइव प्लस ज़ीरो एट टू ज़ा सिक्सटीन। अब इसको इससे, तो ये बनेगा फाइव प्लस ज़ीरो, ओ सॉरी, इसको इससे, ये तो हो गया पहला ज़ीरो ज़ीरो फिर ज़ीरो फिर ज़ीरो, फिर इसको इससे फाइव टू ज़ा टेन, ज़ीरो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। अब इसको इससे two zero ten, two zero और टेन। अब इसको इससे ज़ीरो एट ज़ीरो। अब इसको इससे टू फोर और फिफ्टीन, ये टू टू ज़ा फोर, ये फोर आना था, फोर फोर फिफ्टीन, ठीक है। अब इसको इस तीनों से, पहले इसको इससे एट ज़ीरो ट्वेंटी सिक्स, अब इसको इससे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, अब इसको इससे सिक्सटीन ज़ीरो थर्टी नाइन। अब इनको प्लस करो, ये आ जाएगा ट्वेंटी वन, ये zero, thirty four, twelve, eight, fifteen plus four nineteen, nineteen plus four twenty three, thirty four, zero और ये फिफ्टी फाइव, ठीक है। अब हमने क्या करना है, यहाँ से एल एच एस लेनी है। एल एच एस देखो क्या दिया हमारे पास, हमें ये प्रूफ करना है ना, तो हम एल एच एस लेंगे और प्रूफ करेंगे ज़ीरो के इक्वल, ठीक है। एल एच एस है हमारे पास a cube minus six a square plus seven a plus two i. याद रखना इसको प्रूफ करना है ज़ीरो के इक्वल। तो ए क्यूब हमारे पास सामने है twenty one zero thirty four twelve eight twenty three thirty four zero fifty five minus six a square. A square देखो ये रहा, नहीं ये ए क्यूब है, ए स्क्वायर ना ये रहा five zero eight, five zero eight two four five eight zero thirteen, फिर है प्लस सेवन ए, ए की वैल्यू क्वेश्चन में स्टार्टिंग में गिवन है one zero two zero two one two zero three plus two I, I की वैल्यू देखो क्या होती है, डायगोनल में वन, बाकी सारे ज़ीरो, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे, ये तो सेम लिखो, ये सेम लिख रहा हूँ मैं, इसको सिक्स से अंदर मल्टीप्लाई करो, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, ज़ीरो, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, ट्वेल्व, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, ज़ीरो, थर्टीन सिक्स ज़ा, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, थर्टीन सिक्स ज़ा, सिक्स थ्री ज़ा एटी वन, एटीन, सिक्स वन ज़ा हाँ सेवेंटी एट। अब इसको सेवन से अंदर multiply, seven zero fourteen, zero fourteen seven, fourteen zero twenty one. अब इसको टू से मल्टीप्लाई अंदर, ज़ीरो ज़ीरो टू, ठीक है। सबसे पहले क्या करो, इन दोनों को माइनस करो, ट्वेंटी वन में से थर्टी के नाइन ज़ीरो ज़ीरो माइनस नाइन आएगा ना, थर्टी फोर में से forty eight minus fourteen, twelve minus twelve zero, eight minus twenty four minus sixteen minus seven, thirty four minus forty eight minus fourteen zero, fifty five में से सेवेंटी एट गए माइनस ट्वेंटी थ्री, और इन दोनों को प्लस सेवन और plus two nine zero fourteen zero minus sixteen seven fourteen zero twenty three. अब इनको प्लस कर दो, minus nine plus nine zero zero minus fourteen plus fourteen zero zero, ये भी ज़ीरो, यहाँ पे मैंने गड़बड़ की, फोर्टीन प्लस टू सिक्सटीन होता है, minus sixteen plus sixteen zero zero plus कर रहा हूँ ज़ीरो ज़ीरो और ये ज़ीरो, तो देखो सारे ज़ीरो आ गए, तो ये हो गया ज़ीरो, तो equal to R H S, hence proved. ये हो गया हमारा question number sixteen complete. Question number seventeen है हमारे पास, if A equal to three minus two four minus two और आई दिया हुआ है वन ज़ीरो ज़ीरो वन, हमें निकालना है find K so that A square equal to K A minus two I. तो हम क्या करेंगे, ए स्क्वेयर की वैल्यू सबसे पहले निकालते हैं। ए है हमारे पास, ए स्क्वेयर को हम लिख सकते हैं ना ए इंटू ए, तो यहाँ पे ए की वैल्यू डालते हैं three minus two four minus two, और यहाँ पे भी ए की value three minus two four minus two. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, इसको पहले इससे फिर इससे, तो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस एट, अब इसको इससे माइनस सिक्स प्लस फोर, अब सेकंड रो को फ़र्स्ट कॉलम से फिर इससे, तो ये बनेगा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व माइनस एट। अब इसको इससे माइनस एट और प्लस फोर, तो ये कितना आ गया, नाइन में से एट के one minus six plus four minus two four और ये माइनस फोर, ठीक है। अब अगला स्टेप क्या करो, ये वाली वैल्यू लो गिवन और हमें के निकालना है, ठीक है। ये मैंने यहाँ ली और यहाँ पे पहले ए स्क्वायर की वैल्यू डालो, one minus two four minus four. अब यहाँ पे ए की वैल्यू, ए देखो आपके सामने है three four minus two minus two, और यहाँ पे आई की वैल्यू, आई की वैल्यू वन ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है। अब क्या करो, one minus two four minus four, इस के को अंदर मल्टीप्लाई करो, three k minus two k four k minus two k, और इसको टू से मल्टीप्लाई, टू ज़ीरो ज़ीरो टू, तो ये बनेगा one minus two four minus four. इसको इसको माइनस करो, थ्री के माइनस टू, इसको इसको करोगे माइनस टू के, इसको इसको फोर के माइनस टू के प्लस टू, ठीक है। अब किसी एक से कंपेयर करके के की वैल्यू निकाल लो। <clears throat> तो इसको इसको कंपेयर कर लो, one equal to three k minus two. अब किसी से भी कंपेयर करोगे आंसर सेम ही आएगा। टू को उधर ले जाओ तो three k equal to one plus two three, तो k equal to three upon three, तो के आ गया हमारा वन। ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर सेवनटीन भी कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर एटीन है हमारे पास, if a equal to zero minus tan alpha by two tan alpha by two zero, show that I plus a equal to I minus a cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसकी एल एच एस लेते हैं। एल एच एस है आई प्लस ए, तो आप यहाँ पे आई की वैल्यू डालो। आई देखो क्या होता है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, जिसमें डायगोनल में वन होंगे और बाकी सारे ज़ीरो होंगे, ठीक है। और ए की वैल्यू डालो, ए आपके सामने, ये ए है, मैं क्या डाल रहा हूँ, ये ए है zero minus tan alpha by two tan alpha by two और ज़ीरो, ठीक है। अब इनको आप क्या करो, प्लस करो, one plus zero one, zero minus minus tan alpha by two, फिर ये टैन अल्फा बाई टू और वन प्लस ज़ीरो वन, ये आ गई हमारी एल एच एस, ठीक है। अब निकालो R H S. R H S ये है आर एच एस, तो I minus A cos alpha minus sine alpha sine alpha cos alpha, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे आई की वैल्यू डालो। आई क्या मैंने बताया, वन ज़ीरो ज़ीरो वन। ए की वैल्यू, ए आपके पास गिवन है क्वेश्चन में, tan alpha by two, tan alpha by two और ज़ीरो, ठीक है। और यहाँ पे ना कॉस अल्फ़ा और साइन अल्फ़ा का फॉर्मूला डालो। देखो मैं यहाँ पे कॉस अल्फ़ा और साइन अल्फ़ा का फॉर्मूला डाल रहा हूँ, वो भी टैन वाला, क्योंकि ये सारे टैन में हो जाएंगे ना, इसलिए फॉर्मूला टैन और कॉस का डालना ज़रूरी है। ये होता है one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ये कॉस अल्फ़ा का फॉर्मूला और साइन अल्फ़ा का ये two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ठीक है। तो ये मैं ना अगले स्टेप में डालता हूँ, अभी मैं इसको सेम ही लिख रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे इन दोनों को करो minus, one minus zero one, zero minus minus plus tan alpha by two, zero minus minus tan alpha by two और वन माइनस ज़ीरो वन। अब देखो मैं ये फॉर्मूले पता है क्यों डाल रहा हूँ, क्योंकि देखो ये टैन में आ गया, तो मैं इनको भी टैन में कन्वर्ट करने के लिए फॉर्मूले डाल रहा हूँ, ठीक है। तो कॉस अल्फा का formula one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two. फिर साइन अल्फा का formula two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two. फिर यहाँ पे साइन अल्फा का formula two tan alpha by two upon one plus tan square alpha by two और कॉस अल्फा का formula one minus tan square alpha by two upon one plus tan square alpha by two, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, लेकिन मल्टीप्लाई अगर हम डायरेक्टली करेंगे ना तो काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, तो हम इसमें ना सब्स्टिट्यूशन यूज़ करते हैं। टैन अल्फा बाई टू को ना आप एक्स ले लो या टी ले लो, कुछ भी ले सकते हो। तो हमने फॉर एग्जांपल एक्स ले लिया, तो ये क्या बनेगा, one x minus x one ठीक है। फिर यहाँ पे भी tan अल्फ़ा बाई टू की जगह एक्स डाल दो, तो ये बनेगा one minus x square upon one plus x square. फिर यहाँ पे भी tan अल्फ़ा बाई टू की जगह x, two x upon one plus x square. फिर यहाँ पे भी tan अल्फ़ा बाई टू की जगह x, two x upon one plus x square, और यहाँ पे भी one minus x square upon one plus x square. अब आपने इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो देखो मैं यहाँ कर रहा हूँ मल्टीप्लाई इसको। अब देखो फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से फिर सेकंड कॉलम से, तो वन इंटू ये, ये आएगा upon one plus x square. फिर एक्स को इससे, ये बनेगा minus two x square upon one plus x square, ठीक है। अब इसको इससे, मैंने यहाँ पे गलत कर दिया ना, इसको इससे करना था ना तो ये लिखा मैंने, और इसको इससे करना था तो ये टू एक्स स्क्वायर प्लस होना था, ठीक है। अब ठीक है, अब इसको इससे मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा minus two x upon one plus x square. फिर इसको इससे, इसको इससे, ये देखो एक्स से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, एक्स माइनस एक्स क्यूब, दोनों को एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है। इसी तरह अब इसको इससे, ये बनेगा minus x plus x cube, ऊपर ही मल्टीप्लाई करना है, नीचे सेम रहता है, नीचे मत कर देना। और इसको इससे two x upon one plus x square. अब इसी तरह इसको इससे, ये बनेगा plus two x square upon one plus x square, और इसको इससे one minus x square upon one plus x square, ठीक है। अब हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे, देखो क्या होगा, इन दोनों का एलसीएम सेम है ना, तो यहाँ बचेगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या रह जाएगा one minus x square plus two x square. फिर यहाँ पे भी LCM same, one plus x square minus two x plus x minus x cube, ऊपर सेम आ जाएगा क्योंकि एलसीएम दोनों का सेम है। फिर यहाँ पे भी एलसीएम सेम, ऊपर सेम लिख देना है, ठीक है। फिर इधर भी same, two x square plus one minus x square. अब नेक्स्ट स्टेप देखो क्या करेंगे, इन दोनों में ऊपर तो सेम, ऊपर क्या आएगा <clears throat> one minus x square plus two x square, x square, one plus x square. अब देखो यहाँ पे इन दोनों को माइनस करेंगे तो ये बनेगा माइनस एक्स और यहाँ रह जाएगा माइनस एक्स क्यूब। दोनों में माइनस एक्स कॉमन है, यहाँ बचेगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसी तरह यहाँ भी minus x plus two x, x रह जाएगा और बचेगा एक्स क्यूब, दोनों में एक्स कॉमन, यहाँ बचेगा one plus x square upon ये वाला वन प्लस एक्स स्क्वायर। फिर यहाँ पे पहले वन लिख रहा हूँ, टू एक्स स्क्वायर में से एक्स स्क्वायर गया, एक्स स्क्वायर, ये और ये कैंसिल, ये और ये, ये और ये, ये और ये, तो यहाँ पे बचेगा वन, यहाँ माइनस एक्स, यहाँ एक्स और यहाँ वन। अब यहाँ पे एक्स की वैल्यू डाल दो। एक्स को हमने क्या लिया था, ये देखो एक्स को हमने क्या लिया था, tan अल्फा बाई टू, तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू डाल दो, एक्स की जगह tan अल्फा बाई टू। अगर आप चेक करो, ये हमने आर एच एस ली थी ना, अब चेक करो एल एच एस क्या, ये देखो एल एच एस, ये है एल एच एस, ये देखो मैंने एल एच एस ली थी ना, one one minus tan alpha by two, tan alpha by two, one. अब आर एच एस चेक करो, ये देखो सेम है ना, तो L H S equal to R H S, तो ये हो गया हेंस प्रूव्ड। ये हो गया हमारा question number 18 complete. Question number 19, a trust fund has rupees 30,000 that must be invested in two different types of bonds. The first bond pays 5% interest per year. The second bond pays 7% interest per year. Using matrix multiplication, determine how to divide rupees 30,000 among the two types of bond if the trust fund must obtain an annual total interest of first part 18,000 और 2,000, 1800 सॉरी। अब मैं आपको ना समझाता हूँ स्टेप बाय स्टेप करके। देखो इसके पास टोटल पैसा है रुपीज थर्टी थाउजेंड, ठीक है। अगर ये पहले वाले बॉन्ड में इसको इन्वेस्ट करता है तो इसको कितना मिलता है, 5% इंटरेस्ट। ये कौन से वाले बॉन्ड में करता है, फर्स्ट बॉन्ड में। अगर ये फर्स्ट बॉन्ड में ये पैसा इन्वेस्ट करता है तो इसको इंटरेस्ट मिलता है 5%, ठीक है। फिर है अगर ये दूसरे बॉन्ड में करता है तो इसको इंटरेस्ट मिलता है 7%।
सेकंड बॉन्ड में करता है तो इसको मिलता है सेवन परसेंट, ठीक है। तो हमें बताना है कि अगर इसको थर्टी, अ, अ, अगर इसको इंटरेस्ट मिलता है फर्स्ट पार्ट में एटीन हंड्रेड, तो बताओ कि इसने इस बॉन्ड में कितना पैसा इन्वेस्ट किया और इसमें कितना इन्वेस्ट किया, ठीक है। अगर मान लो इसने थर्टी थाउजेंड में से इसमें एक्स परसेंट पैसे इन्वेस्ट किए तो इसमें कितना करेगा? अगर जितना इस, अ, थर्टी थाउजेंड माइनस एक्स, समझ आई? देखो ना, अगर इसके पास तीस हज़ार है, तीस हज़ार में से अगर इसने दस हज़ार यहाँ किया तो बीस हज़ार यहीं करेगा ना। तो देखो अब हमें मैट्रिक्स, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन देखो कैसे यूज़ करनी है। ये फर्स्ट पार्ट आ रहा है, ठीक है। सबसे पहले आपने यहाँ लिखना है एक्स और यहाँ लिखना है थर्टी थाउजेंड माइनस एक्स, ठीक है। अब दो मैट्रिक्स कैसे मल्टीप्लाई होते हैं? जब आप उसको ऐसे मल्टीप्लाई करो, है ना। तो अब हम जो भी लिखेंगे वो यहाँ लिखेंगे। तो यहाँ लिख दो पाँच परसेंट इंटरेस्ट और यहाँ लिख दो सात परसेंट, ठीक है। और फर्स्ट पार्ट में उसको इंटरेस्ट कितना मिल, मिल रहा है एटीन हंड्रेड, वो इक्वल टू में लिख दो, ठीक है। अब इनको मल्टीप्लाई करो, देखो इसको ऑर्डर है one into two, one row two columns, और इसका ऑर्डर है टू रोज वन कॉलम। तो दो मैट्रिक्स तभी मल्टीप्लाई होते हैं जब ये सेम हो, तभी मैंने इसको इस फॉर्म में रखा है। अब आप इसको इससे मल्टीप्लाई करो, ये बनेगा five percent of x plus इसको इससे मल्टीप्लाई करो seven percent of thirty thousand minus x equal to eighteen hundred. Second part में पता क्या करना है, सेकंड पार्ट में एटीन हंड्रेड की जगह आपको टू थाउजेंड कर देना है, बस बाकी सेम होगा सारा, ठीक है। तो देखो ये बनेगा, परसेंट अगर हटाओ तो ये बनता है अपॉन में हंड्रेड और इंटू ऑफ होता है, ऑफ हटाओगे तो एक्स। इसी तरह ये होगा seven by hundred into thirty thousand minus x. Next step देखो, हंड्रेड दोनों का एलसीएम है, हंड्रेड एलसीएम ले लो, ये बनेगा फाइव एक्स, इसको सेवन से मल्टीप्लाई करो, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और बाकी जीरो लिख दो, तीन चार माइनस सेवन एक्स। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करो, हंड्रेड इधर ले जाओ, हंड्रेड इधर लेके जाओगे तो ये एक दो तीन चार हो जाएंगे। फाइव एक्स में से सेवन एक्स किए two x plus twenty one thousand. अब इसको इधर लेके माइनस कर दो, ये है एटीन थाउजेंड, एटीन थाउजेंड में से ट्वेंटी वन थाउजेंड माइनस करोगे तो कितने बचेंगे, नहीं एटीन थाउजेंड थोड़ा, ये, ये है, अ, ये वन लाख है, वन लाख एट्टी थाउजेंड में से two lakh ten thousand minus करोगे तो बचेगा थर्टी थाउजेंड। ठीक है, मैंने क्या किया, इन दोनों को माइनस कर दिया, तो अब माइनस कैंसिल, टू इससे कैंसिल, तो ये बचेगा फिफ्टीन थाउजेंड। तो उसने पहले वाले बॉन्ड में कितने पैसे इन्वेस्ट किए, ये उसने फर्स्ट बॉन्ड में इन्वेस्ट किए थर्टी, फिफ्टीन थाउजेंड उसने फर्स्ट बॉन्ड में इन्वेस्ट किए। तो दूसरे बॉन्ड में कितना करेगा, देखो पहले बॉन्ड में फिफ्टीन हुए तो दूसरे में कितना होगा, थर्टी थाउजेंड माइनस फिफ्टीन। तो सेकंड बॉन्ड में उसने पैसे इन्वेस्ट करेगा, वो कितने हो जाएंगे, thirty thousand minus x, x है फिफ्टीन थाउजेंड, तो वो भी सेम ही आ जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड। ठीक है, अब आ जाओ सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में क्या था, सेकंड पार्ट में आपको टू थाउजेंड लेना था, तो यही सेम आपको सारा लिखना है, x thirty thousand minus x, फिर यही सेम फाइव परसेंट सेवन परसेंट, और यहाँ पे एटीन हंड्रेड की जगह टू थाउजेंड कर देना आपको। ठीक है, अब हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे और एक्स की वैल्यू निकालेंगे। इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा फाइव परसेंट ऑफ एक्स, इसको इससे multiply seven percent of thirty thousand minus x equal to two thousand. ठीक है, ये हो जाएगा फाइव एक्स अपॉन हंड्रेड और ये हो जाएगा seven thirty thousand minus x upon hundred. अब क्या करो, एलसीएम लेके ये वाला हंड्रेड जो है इस तरफ ले जाओ, तो ये बनेगा one two three four five six, ये बन जाएगा सेवन एक्स, ये बनेगा टू लाख टेन थाउजेंड, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार minus seven x, five x में से सेवन एक्स के माइनस टू एक्स, इसको इधर ले आओ, टू लाख में से ये माइनस हो जाएगा ना, टू लाख में से ट्वेंटी वन थाउ-, टू लाख में से two lakh ten thousand minus करोगे तो टेन थाउजेंड बचेगा। ये कैंसिल, ये इससे कैंसिल। तो फर्स्ट बॉन्ड में उसने कितने पैसे इन्वेस्ट किए, फाइव थाउजेंड, तो सेकंड में कितने होंगे वो आप थर्टी, सेकंड बॉन्ड के लिए थर्टी थाउजेंड माइनस एक्स कर लो, one two three four minus x, तो वो आ जाएगा thirty thousand minus five thousand, तो दूसरे बॉन्ड में वो करेगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मनी इन्वेस्ट। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कंप्लीट।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है हमारे पास। The book shop of a particular school has ten dozen chemistry books, eight dozen physics books, ten dozen economic books. Their selling price are rupees eighty, rupees sixty and rupees forty each respectively. Find the total amount the book shop will receive from selling all the books using matrix algebra. देखो क्या रहा है, इसके पास टेन डजन केमिस्ट्री बुक्स हैं, एट डजन फिजिक्स बुक्स हैं और टेन डजन इकोनॉमिक बुक है। कम, एक, एक केमिस्ट्री बुक की प्राइस है एट्टी, एक फिजिक्स की बुक की प्राइस है सिक्सटी और एक इकोनॉमिक्स की बुक की प्राइस है फोर्टी। तो बताना है कि टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट कितनी इसको रिसीव हुई और किससे आपको करना है, मैट्रिक्स अलजेब्रा से। तो काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले आप क्या करो, यहाँ पे जो बुक्स दी है ना, ये जो केमिस्ट्री बुक्स हैं ये आप यहाँ लिख दो टेन, और एक चीज़ का ध्यान दो ये डजन है, एक डजन में कितने होते हैं ट्वेल्व, तो टेन डजन में कितने हो जाएंगे टेन इंटू ट्वेल्व। इसी तरह इसमें क्या है एट डजन और इंटू ट्वेल्व, फिर next ten dozen ten into twelve, ठीक है। और इनकी सेलिंग प्राइस दी हुई है, आप यहाँ लिख लेना, ये मैं क्या निकाल रहा हूँ टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट, और यहाँ पे इसकी सेलिंग प्राइस लिख दो एटी सिक्सटी फोर्टी, ठीक है। अब आप इनको मल्टीप्लाई करने से पहले इन सब में देखो ट्वेल्व कॉमन है, ये निकाल लो, इजी हो जाएगा इससे। टेन ए टेन, एट्टी सिक्सटी फोर्टी, ठीक है। अब इसका ऑर्डर देखो कितना है, इसका ऑर्डर है वन, तीन कॉलम, वन इंटू थ्री, और इसमें थ्री रोज और वन कॉलम, तो दो मैट्रिक्स तभी मल्टीप्लाई होते हैं जब वो ये और ये सेम हो। तो आंसर में क्या आएगा वन इंटू वन, तो करो इसको इससे मल्टीप्लाई, ये बनेगा एट हंड्रेड, इसको इससे एट जीरो ज़ीरो, एट सिक्स फोर्टी एट, इसको इससे ये हो जाएगा forty into ten four hundred, ठीक है। नेक्स्ट इनको प्लस करो सबको, ये कितना हो जाएगा, ये हो गया ना five twenty, five twenty plus eight hundred, five twenty plus eight hundred, one three to zero, हाँ वन थ्री टू ज़ीरो। अब इसको मल्टीप्लाई करो तो ये आ जाएगा rupees two one six to zero, ठीक है। नहीं ये गलत कर दिया, यहाँ ठीक करना टेन इंटू फोर ज़ीरो, ये फोर हंड्रेड होता है, मैंने गलती से फोर्टी लिख दिया। तो ये कितना बन जाएगा, ये हो जाएगा eight hundred plus four twelve hundred, twelve hundred plus four hundred sixteen hundred, ये बनेगा वन सिक्स एट ज़ीरो, ठीक है।
अगर आप इनको मल्टीप्लाई करोगे, दोनों को मल्टीप्लाई करके आता है टू ज़ीरो वन सिक्स ज़ीरो। तो ये आ गया हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, assume X Y Z W P are matrices of order. देखो मतलब ये जो एक्स का ऑर्डर दिया हुआ है टू इंटू एन, वाई का ऑर्डर है थ्री इंटू के, जेड का ऑर्डर है टू इंटू पी, डब्ल्यू का थ्री इंटू एन और पी का पी इंटू के, इन सब के ऑर्डर्स दिए हुए हैं, ठीक है। तो हमारे पास है choose the correct answer in exercise 21 और 22। तो क्वेश्चन नंबर 21 पढ़ो। The restriction on N K and P so that P Y plus W Y will be defined are. अब हमें क्या करना है, ये जो पी वाई और डब्ल्यू वाई है ना, इनका ऑर्डर देखना है, इनका ऑर्डर क्या आएगा, ठीक है। सबसे पहले आप पी का ऑर्डर देखो, पी का ऑर्डर है ये है ना पी, पी का ऑर्डर है पी इंटू के, ठीक है। अब वाई का ऑर्डर देखो, वाई का ऑर्डर है, वाई ये रहा ना सेकंड वाला, वाई का ऑर्डर है थ्री इंटू के, ठीक है। अभी मैं खाली पी वाई पे रुक रहा हूँ, डब्ल्यू वाई पे बाद पे आता हूँ। अब देखो ये दोनों मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं, मल्टीप्लाई हो रहे हैं ना। मैंने आपको बताया दो मैट्रिक्स तभी मल्टीप्लाई होते हैं जब ये और ये सेम हो, ठीक है। दो मैट्रिक्स तभी मल्टीप्लाई होते हैं जब ये दोनों सेम हो, इसका मतलब के क्या होना चाहिए थ्री, ठीक है। और जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे ना तो आंसर में इसका पहला और इसका लास्ट, मतलब जब आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो ऑर्डर क्या आ जाएगा इन दोनों का मल्टीप्लाई करके पी इंटू के, ठीक है। ये मैंने आपको बताया था ना पहले भी। अब आ जाओ इस पे W और Y पे। W का ऑर्डर देखो कितना है, W का ऑर्डर है n इंटू थ्री और Y का ऑर्डर, Y का ऑर्डर तो मैंने लिखा है थ्री इंटू के, ठीक है। यहाँ लिखो प्लस डब्ल्यू वाई। दो मैट्रिक्स तभी मल्टीप्लाई होते हैं जब ये और ये सेम हो, है ना सेम। तो जब आप इनको मल्टीप्लाई कर लोगे तो उसका आंसर आएगा, ऑर्डर आ जाएगा एन इंटू के, ठीक है। अब देखो हमें इन दोनों मैट्रिक्स को प्लस करना है। दो मैट्रिक्स तभी प्लस होते हैं जब उनको ऑर्डर सेम सेम हो। जैसे मान लो मेरे को इन दोनों मैट्रिक्स को प्लस करना है, ये तभी सेम प्लस होंगे जब इनका ऑर्डर सेम होगा। इसका भी ऑर्डर टू इंटू टू, इसका भी ऑर्डर टू इंटू टू। अगर इनको ऑर्डर सेम नहीं है तो ये मल्टी प्लस नहीं हो सकते। तो देखो के के तो दोनों का सेम है। अब सेम होने के लिए क्या होना चाहिए, अगर पी और एन सेम होगा तभी ये प्लस होंगे। इसका मतलब एन किसके इक्वल होना चाहिए, पी के। तो देखो पहला पहला हमने लिया के इक्वल टू थ्री और दूसरा लिया एन इक्वल टू पी। तो आप ऑप्शन में देखो, ऑप्शन है ए, तो ए को टिक कर लेना। तो ये हो गया हमारा ट्वेंटी वन का आंसर। अब आ जाओ ट्वेंटी टू पे। हमारे पास दिया हुआ है n equal to p, then the order of the matrix. इसको ऑर्डर निकालना है, देखो कैसे करेंगे, ठीक है। ये x का ऑर्डर देखो कितना है, x का ऑर्डर है, x का ऑर्डर है टू इंटू एन, ठीक है। और z का ऑर्डर, z का ऑर्डर देखो कितना है, एक दो तीन, एक दो तीन, z का ऑर्डर है टू इंटू पी, ठीक है। अब देखो दो मैट्रिक्स तभी अब हम ये दोनों मैट्रिक्स को माइनस करना है ना, दो मैट्रिक्स तभी माइनस हो सकते हैं जब ये दोनों सेम हो। और यहाँ पे देखो दिया भी है कि n equal to p, तो इसका ऑर्डर हो जाएगा टू इंटू एन और इसका भी ऑर्डर हो जाएगा टू इंटू एन। और एक चीज़ है, दो मैट्रिक्स तभी माइनस हो सकते हैं जब ये दोनों सेम हो, तो इसका मतलब n किसके इक्वल होगा, p के। तो ऑर्डर देखो, ऑर्डर पूछा था ना इसने, ऑर्डर देखो दोनों का निकाल दिया मैंने, ऑर्डर क्या आ गया दोनों का, टू इंटू एन। तो ऑप्शन बी को टिक कर लेना। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू भी।